परिचय चात्रो अब हम उस वस्तू के बारे में जानेंगे जिसके दौरा पदार्थ की उत्पत्ती हुई है क्या तुम में से कोई मुझे उस वस्तू विशेश का नाम बता सकता है? हाँ, राहुल तुम सेर, परमानू बिल्कुल सही परमानू वो सबसे छोटी वस्तू है, जिससे पदार्थ बना है तो आओ, इस पार्ट में हम परमानू के बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे परमानू के विभिन माडलों का वर्लन करना टॉम्सन के परमानू माडल को स्मरन करना रदर फोट के परमानू माडल वा उसकी कमियों की चर्चा करना बोर के परमानू माडल की व्याख्या करना इलेक्ट्रानों के विभिन कक्षों में प्राकीर्णन को स्मरण करना पर्मानू संखिया, द्रविमान संखिया, समस्थानिक एवं संभारिक में अंतर करना पर्मानू शब्द पर्मानू युनानी शब्द एटम से बना है, जिसका आर्थ होता है अविभाच्चे युनानियों ने यह निशकर्ष निकाला था कि पदार्थ को देखे ना जा सकने वाले अधिसुक्ष्म कड़ों में तोड़ा जा सकता है इन कड़ों को वे पर्मानू कहते थे, पर्मानू तीन प्रकार के कड़ों का संयूजन होते हैं प्रोटॉन, निट्रोन एवं इलेक्ट्रोन अधिकांश पर्मानू द्रविमान के लिए प्रोटॉन तथा निट्रोन उत्तरदाई होते हैं प्रोटॉन तथा निट्रोन दोनों ही नाभिक में त्वारित होते हैं प्रोटोनों का आवेश धनात्मक होता है, नियोट्रोनों का कोई आवेश नहीं होता, वे उदासीन होते हैं, एलेक्ट्रोन नाभिक के इर्दगिर्द के कक्षों में त्वरित होते हैं, उनका आवेश रनात्मक होता है, परमाणू संक्या का निर्धारन प्रोटोनों की संक् अर्थाद H बराबर एक. समस्थानिक नूट्राणों की अलग अलग संख्या में भी यही तत्व पाए जाते हैं. इनसे एक तत्व बंदा है, जिसे समस्थानिक कहते हैं. समस्थानिक के रासाइनिक गुण वही होते हैं, यद्यपी कुछ समस्थानिकों के भौतिक गुण भिन्न हो सकते हैं. कुछ समस्थानिक रेडियो धर्मी होते हैं, अर्थात वे अधिक स्थिरूप, संभवता, एक अन्य तत्व अर्ध जीवन में क्षरित होते समय उर्जा विक्रित करते हैं, किसी तत्व के पर्माणूं को स्थिरूप में क्षरित होने में समय लगता है. एक अन्य उधारण है, एक पर्माणूं संख्या वाले हाइड्रोजन में एक, दो या तीन न्यूट्रोन हो सकते हैं. टॉम्सन का पर्माणूं मौडल जे जे टॉम्सन ने प्रस्तावित किया, कि पर्माणूं धनावेशित पदार्थ का एक ठोज गोला है, और रणावेशित कर्ण, इलेक्ट्रोन उसमें तर्बूस के बीजों की भाती धसे हुए होते हैं. तर्बूस के खाने योगे लालभा की तुलना पर्माणूं के धनावेशित से की गई. टॉम्सन ने प्रस्तावित किया, कि पर्माणूं धनावेशित वाले गोले के रूप में होता है, इलेक्ट्रोन उस गोले में धसे रहते हैं. मोटे तोर पर परमाणूं विद्धिये रूप से उदासीन होता है क्योंकि परिमाणूं में धनात्मक एवं रनात्मक आवेश समान होते हैं हालाकि टॉम्सन की ये व्याख्या कि परमाणूं विद्यूतिय रूप से उदास्थीन होता है अन्ने विग्यानिकों द्वारा गलत सिध्ध कर दी गई रदर फोर्ड का प्राकिर्लन प्रयोग अन्नेस्ट रदर फोर्ड ने एक प्रयोग किया जिसमें प्लेटिनम एवं सोने जैसी धात्वों की पतली पन्नी के माध्यम से आवेशित कर्णों की बहचार की गई प्रयोग में लाए गए आवेशित कर्ण ए यानी अलफा थे और उनका द्रवेमान हाइड्रोजन के परमाणों की तुलना में चार गुना तथा धनावेश इलेक्ट्रोन पर आवेश के परिमाण का दो गुना था धातू की पतली पन्नी में परमाणों की कुछी पर्तों के होनी की अपेक्षा की गई थी पन्नी पर विक्षेपित आवेशित कर्णों की गती पर रणावेश वा धनावेश के विभाजन के विभिन प्रकारों तथा परमाणों के द्रवेमान का प्रभाव पढ़ने की भी अपेक्षाखी गई थी। टॉम्सन के परमाणों मॉडल के आधार पर ये पाया गया कि धातों की पन्नी से गुजरते हुए आवेशितकन एक छोटे कोण पर मुड़ जाते थे। अथवा प्रतिरुद्ध करते हैं, जिस प्रकार आवेश एक दूसरे को प्रतिरुद्ध करते हैं। केंद्रक की ये धनावेशित संदचन नाभिक कहलाती है। रदर फोड का परमाणू मौडल अपने प्रयोगों के आधार पर रदर फोड ने परमाणू का नाभिक की ये मौडल प्रस्तुत किया। उनके मौडल के अनुसार परमाणू एक धनावेशित केंद्रक नाभिक पर आधारित होता है। नाभिक से एक निश्चित दूरी पर इलेक्ट्रोन उसी प्रकार परिक्रिमा करते हैं जैसे उपग्रह सूरे की परिक्रिमा करते हैं। इसलिए इस मौडल को परमाणू का उपग्रह ये मौडल भी कहा जाता है। कक्षो में इलक्ट्रोनों की संख्या नाभिक में उपस्थित धनावेशों यानी प्रोट्रोनों की संख्या के बराबर होती है। इसलिए परमाणू विद्धुतिय रूप से उदासीन होता है। परमाणू के आयतन की तुल्ना में नाभिक का आयतन नगर्णे होता है। उदारनार्थ यदि हम परमाणू की परिथी को एक किलो मीटर मानें, तो नाभिक का आकार परमाणू के कौर केंदरक में उपस्थित क्रिकिट गेंद के बराबर होगा। इस प्रकार परमाणू में अधिकांश स्थान रिक्त होता है। रदर फोड के नाभिकिये परमाणू मौडल की कमिया रदर फोड के मौडल में ये कमी है कि चुकि नाभिक वा इलेक्ट्रॉन विद्ध इस्थेतिक आकर्शन बल के दोरा साथ साथ रहते हैं इससे नाभिक वा इलेक्ट्रॉनों का आपस में टक्राव हो सकता है परमाणू में यह नहीं होता इसके लिए रदर फोर्ड ने यह व्याक्या दी कि नाभिक के चारों और इलेक्टरोन सरपिल पत्थ में चक्रित होते हैं यह भी संतोष जनक नहीं है क्योंकि सरपिल पत्थ में गती करने से इलेक्टरोनों की उर्चा समाप्त हो जाती है और आखिरकार वे नाभिक में गिर जाते हैं किन्तु परमाणू स्थिर होते हैं बोर का परमाणू मॉडल निल्स बोर 1913 ने रदर फोर्ड के मॉडल की कम्यों को दूर करते हुए परमाणू सनचना का एक परिश्कृत मॉडल प्रस्तावित किया जो की आधूनिक परमाणू सिध्धान्द की ओर पहला कदम है इस सिध्धान्द की आवधारणाएं निमनलिखित हैं इलेक्ट्रोन नाभी के चारों ओर केवल कुछ निश्चित कक्षाओं में ही चकरण कर सकते हैं जिनें विविक्त कक्षाएं कहते हैं इन में से प्रतेक स्थिर कक्षा में निश्चित ऊर्जा होती है अताहा उन्हें उर्जा इस्तर, उर्जा कवच, अथवा स्थावर अवस्था कहते हैं चुकि इलेक्ट्रोन एक निश्चित कक्षा में रहता है अताहा उसकी उर्जा लंबे समय तक बनी रहती है भिन भिन कक्षों के इलेक्ट्रोनों की उर्जा भिन भिन होती है जब इलेक्ट्रोन निम्न उर्जास्तर से उच्च उर्जास्तर में जाते हैं तो कुछ उर्जा उच्च उर्जास्तर में जाते हैं तो कुछ उर्जा उच्च उर्जास्तर में जाते हैं तो कुछ उर्जा उच्च उर्जास्तर में जाते हैं तो कुछ उर्जास्तर उच्च जहां H प्लैक का इस्थरांख है तथा V अवशोशित या उत्सर्जित विक्रण की बारम बारता है. इलेक्ट्रॉनों का विभिन कक्षों में वित्रण बोर तथा बरी ने इलेक्ट्रॉनों के परमाणों की विभिन कक्षाओं में वित्रण के बारे में बताया. किसी कक्ष में उपस्थित, इलेक्ट्रोनों की संखिया एक सूत्र दो एन दो द्वारा निकाली जाती है इसमें एन का अर्थ कक्ष की संखिया है वाहतम कक्ष में रखे जा सकने वाले इलेक्ट्रोनों की अधिकतम संखिया आठ है तथा उपान्तिम कक्ष में अठारा से अधिक इलेक्ट्रोन नहीं आ सकते संयोजक्ता किसी तत्व की संयोजन क्षमदा को संयोजक्ता कहते हैं अर्थात किसी परमाणों के अन्य तत्वों के परमाणों के साथ एक निश्चित संख्या में रासाइनिक एकी करण की ख्षमदा तत्वों के परमाणों की संयोजन ख्षमदा जैसे की व्याख्या की गई है वाहितम कक्ष के अश्टक को पूर्ण रूप से भरने का प्रयास है बोरान की संयोजक्ता तीन और कारबन की संयोजक्ता चार होती है क्यूंकि वाहितम कक्ष में क्रमशा तीन वा चार इलेक्टरॉन होते हैं चुकि वाहितम कक्ष में फ्लोरीन के साथ इलेक्ट्रॉन होते हैं, अताहा अश्टक बनाने के लिए एक इलेक्ट्रॉन को घटा दिया जाता है, अताहा फ्लोरीन की संयोजक्ता एक है. पर्माणू संख्या किसी तत्व की पर्माणू संख्या पर्माणू के नाभिक में उपस्थित प्रोटानू की संख्या होती है, चुकि पर्माणू विद्ध उदासीन होता है, प्रोटानू वा इलेक्ट्रॉनू की संख्या समान होती है, इस प्रकार पर्माणू में उपस्थित द्रवेमान संख्या परमानू में प्रोटानों की संख्या बराबर Z होगी परमानू में इलेक्टानों की संख्या बराबर Z होगी परमानू में न्यूटानों की संख्या बराबर A, R, Z होगी हाइडोजन वा आक्सीजन के परमानूं की संदचना हाइडोजन परमानू प्रोटोनों की संखिया P b Snap B vzeit z borg un, elektronum की संखिया E z borg un, neutronum की संखिया N v carriage z, v glove o. अता, हाइडोजन के नाभिक में, केवल एक protoAT होता है। प्रत्मकश में एक elektron होता है। ओक्सीजन पर्मानू, पर्मानू संख्या Z बराबर 8, द्रवेमान संख्या A बराबर 16, प्रोटोनों की संख्या P बराबर 8, एलेक्ट्रोनों की संख्या E बराबर 8, न्यूट्रोनों की संख्या N बराबर A रिन Z बराबर 16 रिन 8 बराबर 8। समस्थानिक डाल्टन ने अपने सिध्धान्त में कहा था कि एकी ही तत्व के पर्मानू आकार, अमाप तथा सनचना के दृष्टिकोंड से समरूप होते हैं। रग्यानिकों ने डाल्टन के इस विश्लेशन में विश्वास व्यक्त किया, लेकिन बात में इसे आमान ने कर दिया गया। किसी तत्व में एक से अधिक प्रकार के पर्मानू हो सकते हैं। इक ही तत्व के पर्मानू की पर्मानू संच्खिया यानि Z समान होती है। किन्तु द्रव्यमान संख्या अथवा आंशिक परमानु द्रव्यमान यानि ए भिन्न होता है। दूसरे शब्दों में न्यूट्रोनों की संख्या के मामले में समस्थानिक परस पर भिन्न होते हैं। लगभग सभी तत्वों में समस्थानिक होते हैं। हाइडोजन के समस्थानिक, हाइडोजन के समस्थानिक तीन होते हैं, प्रोटियम यानि H, ड्यूटिरियम यानि D, ट्राइटियम यानि T. समभारिक अलग-अलग तत्वों के पर्माणों में जब पर्माणू संख्या भिन किंदू द्रविमान संख्या समान हो, तो उन पर्माणूं को समभारिक कहते हैं, उधारनार्थ, केल्शियम वा और्गन में भिन इलेक्ट्रों संख्या तत्था भिन पर्माणूं संख्या होती है, किंदू उनकी द्रविमान संख्या समान अर्थाद 40 होती है, इसलिए उन्हें समभारिक कहते हैं, क्या आप जानते हैं, 1911 में आननेस्ट रदरफोर्ड ने खोज की, कि पर्माणूं का अधिकांश द्रविमान नाभिक में स्थित होता है, जिसमें प्रोट्रों तथा न्यूट्रों भी होते हैं, इलेक्ट्रों की तुल्ना में प्रोट्रों का द्रविमान 1836 गुना होता है, उनके विप्रीत आवेश परिमाण में ठीक बराबर होते हैं, इलेक्ट्रों नाभिक के चारों और छोटा कक्ष नहीं बना सकता, क्योंकि हीसन बर्ग के अनिश्चित्ता सिध्धांद के अनुसार इलेक्ट्रों की तरंग जैसी प्रकृती उसे छोटिक शित्र में सीमित होने से रूकती है, सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं जेजे टॉम्सन ने प्रस्तावित किया कि परमाणू धनावेशित पदार्थ का एक्ठोज गोला है और रणावेशित कर्ण इलेक्ट्रों उसमें तर्बूस के बीजों की भाती धसे हुए होते हैं रदा फोर्ड के अलफा कड़ों के प्राकीरलन प्रयोग ने परमाणू केंद्रक की खोच का मार्ग प्रश्चस्त किया रदा फोर्ड ने प्रस्तावित किया कि जिस प्रकार उपग्रह सूरी की कक्षा में खुमते हैं उसी प्रकार इलेक्ट्रोन केंद्रक के चारों ओर खुमते हैं इसलिए इस मॉडल को परमानू का उपग्रहिये मॉडल भी कहते हैं बोर्ड ने प्रस्तावित किया कि इलेक्ट्रोन विभिन कक्षाओं में विभिन उजैस्तरों पर वित्रित होते हैं किसी तत्व की परमानू संखिया परमानू के नाभिक में विद्धिमान प्रोटॉन की संखिया होती है समान परमानू संखिया यानि Z किन्तु भिन द्रवेमान संखिया यानि A आंशिक परमानू द्रवेमान वाले एक इही तत्व यानि कुछ तत्वों के परमानू को समस्थानिक कहते हैं भिन्न पर्मानु संख्या किन्तु समान द्रविमान संख्या वाले विभिन तत्वों के पर्मानु को संभारिक कहते हैं